Hello students, welcome. I hope you are all doing good. तो स्टूडेंट्स, आज के इस बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो में एक ऐसे टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो आपको इनिशियली पढ़ने में लगा कि ठीक है ऐसा कुछ हुआ, पर इसका इम्पैक्ट दुनिया में बहुत बड़ा होगा, बहुत एक डीप इम्पैक्ट होगा। ठीक है, इंडिया ने रिसेंटली क्या किया, इंडिया ने राइस एक्सपोर्ट्स कर दिए बैन कि कुछ टाइप का चावल, ठीक है, हम अब बाहर एक्सपोर्ट नहीं करेंगे। इससे इसका क्या रीज़न था, इंडिया की गवर्नमेंट ने ऐसा क्यों किया और इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा दुनिया पे, वो हम समझेंगे। इंडिया, आपको पता होना चाहिए, राइस के मामले में दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। 2023 2024 में हम एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम को एक्सपीरियंस करने, मतलब शुरू हो चुकी है वो प्रॉब्लम, वो है दुनिया में फूड सिक्योरिटी की, तो उसको भी यहाँ पर जानेंगे। ठीक है, India bans non basmati white rice exports. तो जितना हम बहुत तरह का चावल वैसे इंडिया एक्सपोर्ट करता है, उसका सबसे बड़ा जो हिस्सा है, ठीक है, आ, सबसे बड़ा जो हिस्सा है मान के चलो, वो है नॉन बासमती वाइट राइस। ठीक है, तो कुछ कुछ शिपमेंट्स हमारी जाती रहेंगी जिनके साथ पुराने एग्रीमेंट्स है, कुछ जहाँ पर कुछ बहुत इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें वहाँ जाती रहेंगी, पर maximum shipments, maximum export rice का इंडिया अभी के लिए रोक रहा है। ठीक है, क्यों कर रहा है? To stabilise domestic market. अब हम दुनिया की सबसे पॉपुलेटेड कंट्री हैं, अगर अपना स्टॉक, ठीक है, बहुत सारा स्टॉक बाहर बेच देंगे, यहाँ पर डिमांड सप्लाई में प्रॉब्लम आ सकती है। अगर प्रॉब्लम आई तो यहाँ पर राइस महंगा हो जाएगा और बहुत दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, डिटेल बाय डिटेल समझते हैं। सबसे पहले global rice production and consumption. तो दुनिया में सबसे ज़्यादा राइस कौन प्रोड्यूस करता है? चाइना, उससे थोड़ा सा नीचे इंडिया, फिर आपको काफ़ी गैप के बाद इंडोनेशिया, बांग्लादेश, वियतनाम, थाईलैंड, ये सब कंट्रीज मिलेंगी। ठीक है, अब आप एक चीज़ देखो, चाइना और इंडिया में ज़्यादा गैप नहीं है, चाइना हमसे थोड़ा ही ज़्यादा बनाता है, पर चाइना की डाइट ऐसी है कि चाइना दुनिया में सबसे ज़्यादा राइस बनाने के बाद सबसे ज़्यादा राइस कंज्यूम भी कर लेता है। फिर सोचो, दुनिया में सबसे ज़्यादा राइस प्रोड्यूस करते हैं, पर फिर भी चाइना को राइस इंपोर्ट कराना पड़ता है। पिछले बार तो इन्होंने इंडिया से भी इंपोर्ट कराया। ठीक है, तो अगर आप देखो दुनिया में सबसे ज़्यादा राइस प्रोडक्शन में कौन आ गया? चाइना। सबसे ज़्यादा राइस कंजम्पशन में कंज्यूम कौन कर लेता है? फिर से चाइना। और अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा राइस एक्सपोर्ट में कौन आ गया, यहाँ पर है इंडिया। क्योंकि चाइना तो अपना, आप खुद सोचो, प्रोडक्शन थी 148.277 के पास, कंजम्पशन थी इनकी 150.621 के पास, मतलब कुछ तो इनको मंगवाना ही पड़ा। हमारे केस में देखो, प्रोडक्शन थी 120 के आसपास, कंजम्पशन थी 104 के पास, तो कुछ हमारे पास हमेशा बच जाता है जो इंडिया एक्सपोर्ट कर देता है। तो जब दुनिया को राइस बेचने की बात है, इंडिया और उसके बाद काफ़ी, मतलब इंडिया का वन थर्ड पे है थाईलैंड, वियतनाम, पाकिस्तान, ये सब कंट्री। अब सोचो, दुनिया में सबसे बड़ा राइस एक्सपोर्टर इस बार अपना 75-80% राइस एक्सपोर्ट करेगा ही नहीं। ठीक है, इससे क्या होगा, दुनिया में चावल की कमी आएगी, चावल महंगा होगा, और जिन कंट्रीज़ के पास इतने रिसोर्सेज नहीं है, फाइनेंशियली वो बहुत स्ट्रांग नहीं है, उनको बहुत दिक्कत आने वाली है। वीट की कमी दुनिया में ऑलरेडी है, वेजिटेबल फ्रूट्स की कमी दुनिया में ऑलरेडी, अब हम राइस की भी एक बहुत कम, बड़ी कमी देखेंगे और ये चीज़ अभी बढ़ती जाएगी। जैसे रिसेंटली नाइजीरिया की गवर्नमेंट ने एक इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी कि चीज़ों के दाम इतने तेज़ी से बढ़े, उनको इस चीज़ को मैनेज करने के लिए इमरजेंसी लगानी पड़ी। जो चीज़ नाइजीरिया के साथ हो रही है आप देख रहे हैं दुनिया में बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ होंगी। तो कोई भी कहेगा कि फिर इंडिया को ऐसा नहीं करना चाहिए, हमको एक्सपोर्ट कर देना चाहिए। अगर ऐसा करेंगे तो इंडिया इतनी बड़ी कंट्री, इतनी बड़ी पॉपुलेशन, करोड़ों लोग अभी भी पॉवर्टी में, उनको उनके बारे में कौन देखेगा, आप समझ रहे हो। तो एक सेल्फिश डिसीजन है, पर हमारी कंट्री को इससे कुछ फ़ायदा मिले इस सोच के साथ इस डिसीजन को लिया गया, ठीक है। तो दुनिया में सबसे बड़ा प्रोड्यूसर कौन सा है राइस का? चाइना। सेकंड पे कौन सा है? इंडिया। इंडिया में वो कौन सी स्टेट्स हैं जो सबसे ज़्यादा राइस प्रोड्यूस करती है? तो वेस्ट बंगाल, यूपी, पंजाब, इन स्टेट्स में बहुत राइस प्रोड्यूस होता है। और रीजन्स के हिसाब से भी आप देखना चाहो कि कौन से, जहाँ पानी अवेलेबिलिटी अच्छी होगी वहीं राइस ज़्यादा प्रोड्यूस हो पाएगा, ठीक है, ठीक है। तो इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया, एक इम्पोज, एक बैन इम्पोज कर दिया इमीडिएटली कि गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन निकाली और अनाउंस कर दिया नॉन बासमती वाइट राइस। देखो बासमती चावल ठीक है, दुनिया में सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान दो कंट्रीज बासमती चावल बना सकते हैं, और तो किसी के पास राइट ही नहीं है इसको, ठीक है। तो बासमती चावल इंडिया अभी भी बेच देगा, वो एक ऐसी चीज़ नहीं होती जो डेली बेसिस पे कंज्यूम किया जाए। जो डेली बेसिस पे दाना जिसका थोड़ा छोटा होता है, जो वाइट राइस कहा जाता है, वो बहुत ज़्यादा दुनिया, और इंडिया का जो राइस है ना, कुछ कंट्रीज ने जैसे पहली बार मंगवाया उनको बहुत पसंद आया इंडिया का, क्योंकि बहुत कंट्रीज में जो राइस बनता है वो काफ़ी स्टिकी होता है। इंडिया में ऐसा नहीं होता, इंडिया में उसका ग्रेन का साइज़ बहुत अच्छा होता है, वो इतना स्टिकी भी नहीं होता, तो बहुत कंट्रीज को इंडिया का राइस बहुत पसंद आता है। तो डिमांड बहुत ज़्यादा है इंडिया के राइस की। इस साल कुछ चीज़ें भी ऐसी हुई, वॉर हो गई, एल नीनो आ गया जिसकी वजह से राइस ओवरऑल कम बना। अब आप ये देखो, ये जो मानसून इतना स्ट्रॉन्ग था इंडिया में, अभी तो राइस की जो फसल है उसी को लगाया गया, ठीक है, उसी की बुआई हुई है। बहुत सारा लैंड तो फ्लड वाटर की वजह से ख़राब हो गया। तो जब इसकी कटाई का टाइम आएगा तो इंडिया जितना एक्सपेक्ट कर रहा था उतना चावल तो यहाँ भी नहीं बनेगा। तो कुछ महीनों में हमारे यहाँ पर भी थोड़ी बहुत शॉर्टेज होगी, सरकार उसके बारे में आज से ही सोच रही है, ठीक है। तो this variety of rice has accounted 25% of the total rice export from the country. तो हम जितना टोटल राइस बेचते हैं उसका 25% तो सरकार ने सीधा ही बैन कर दिया, ठीक है, ये नहीं जाएगा, ठीक है। क्यों? चावल का दाम ऑलरेडी इंडिया में बढ़ना शुरू हो गया था, ठीक है। 11.5% increase in domestic price rice in 2022 and 35% surge in export of this. मतलब चावल का दाम इंडिया में बढ़ भी रहा था और डिमांड इतनी ज़्यादा थी दुनिया की कि हम थोड़ा बाहर बेच भी रहे थे। तो सरकार ने सिंपल कैलकुलेशन देखी, चावल महंगा हो रहा है और दुनिया बहुत ज़्यादा मांग रही है, अगर ज़्यादा बाहर सप्लाई कर दिया और इंडिया में कहीं डिमांड सप्लाई मिसमैच होगी, ये जो महंगा हो रहा है और तेज़ी से महंगा होगा और उससे इंडिया में Inflation बढ़ेगी, फिर चीज़ें हैंडल करना इंडियन गवर्नमेंट के लिए मुश्किल है। ऑलमोस्ट दो साल की मेहनत के बाद इंडिया ने अपना जो कंज्यूमर प्राइस Inflation है, होलसेल प्राइस Inflation, उसको थोड़ा कंट्रोल में लाया है। हम नहीं चाहेंगे कि ऐसी कोई भी छोटी गलती करने के साथ हमारी Inflation फिर से बढ़े, ठीक है, ठीक है। तो जो हमारे वेरियस जो ये अनाउंसमेंट हुई, वेरियस मिनिस्ट्रीज ने एक चीज़ को क्लियर कर दिया कि देखो दुनिया में तो चावल की कमी है और बढ़ेगी, इसके पीछे दुनिया में war, El Nino, I hope आपको पता होगा एक वेदर कंडीशन है, इससे गर्मी बढ़ जाती है, इसका कोई सीजन नहीं होता, कोई टेन्योर नहीं होता, गर्मी बढ़ जाती है, रेनफॉल पैटर्न खराब होते हैं, ओवरऑल प्रोडक्शन पे फर्क पड़ता है, ठीक है। तो एल नीनो हो गया। फिर क्लाइमेटिक कंडीशन इंडिया में आप देख लो, जब इतना बड़ा एरिया एग्रीकल्चर लैंड सारा पानी के अंदर चला जाएगा तो फिर वहाँ पर आप अब तो काफ़ी महीनों तक वहाँ पर प्रोडक्शन ही नहीं हो सकती। तो ऐसा और बहुत सारी कंट्रीज में कहीं पर पानी बहुत ज़्यादा आ गया, कहीं पर रेनफॉल प्रॉपर नहीं, तो ये क्लाइमेटिक कंडीशन की वजह से भी ओवरऑल जो प्रोडक्शन है उस पर कमी आती है, ठीक है। अब इस बैन का एम क्या, क्यों लगाया सरकार ने? इसका एम है टू स्टेबलाइज डोमेस्टिक मार्केट, हमारी market, and ensure adequate availability of non basmati rice. एक ही मोटिव है, हमारे यहाँ डिमांड सप्लाई ठीक से चलती रहे, जितनी भी रिक्वायरमेंट इंडिया की वो रिक्वायरमेंट पूरी हो जाए और बहुत ज़्यादा प्राइसेस ना बढ़े। सिंपल एक हमारा ये बैन लगाने के पीछे रीज़न, ठीक है। इसका दुनिया पे इंपैक्ट पड़ना शुरू हो गया। अब देखो ये सीएनबीसी का आर्टिकल है, India's rice export ban could send decade high price spiking even further. तो दुनिया में ऑलरेडी फूड Inflation बढ़ रहा है, ये जो डिसीजन है इससे मतलब एक्सपेक्टेड है कि और प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। India has banned export of non basmati white rice, fears of further global food inflation. तो ये चीज़ एक बहुत क्लियर से एक मैसेज मिल चुका है दुनिया को, और इसमें देखो इंडिया कुछ नहीं कर सकता। हम अगर ऐसा सोचे कि नहीं दुनिया को बेच देते और हमारे यहाँ पर Inflation बढ़ गया तो हमारी कोई हेल्प नहीं करने आ रहा, आप समझ रहे हो। तो अपने लिए सबको सोचना ही पड़ेगा। कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि जो हमने एक 2023 को, मतलब 2023 का ये जो साल चल रहा है, इंडिया ने पूरी दुनिया में ये जो international year of millet announce करवाया, सेलिब्रेट करवाया, वो कहीं ना कहीं इसी सोच के साथ करवाया कि वीट राइस पे इतना डिपेंडेंट ना रहो, जो मिलेट्स हैं वेरियस तरह के, जो भी आपकी कंट्री वहाँ पर क्या मिलेट उग सकते हैं, इंडिया में बाजरा वगैरह बहुत होता है, तो जो मिलेट्स हैं उन पे भी फोकस करो, उनकी न्यूट्रिशन अच्छी होती है और अवेलेबिलिटी भी ज़्यादा है। सिर्फ वीट राइस पे फोकस करोगे तो उसकी तो कमी होनी है, वीट की बहुत सारा बहुत सारी कमी वॉर की वजह से होगी, राइस की कमी के मैंने आपको रीजंस बता दिए। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें जिस पे दुनिया टाइम से अगर नहीं सोचती तो प्रॉब्लम आनी आनी थी। एक और बहुत बड़ा कारण, जैसे अगर मैं यहाँ पे छोटा सा ड्रॉ कर दूँ, ठीक है, चलो यहीं ड्रॉ कर देते हैं। जैसे रशिया है, रशिया के साइड में बिल्कुल यूक्रेन है और यूक्रेन के नीचे एक छोटा सा आइलैंड था जिसका नाम था क्राइमिया। क्राइमिया ना 2014 में पहली बार जब रशिया ने यूक्रेन पे वॉर की थी तभी रशिया ने इसको अपने कंट्रोल में ले लिया था। क्राइमिया से अपने आप को जोड़ने के लिए रशिया ने एक ब्रिज बनाया, इसका नाम था कर्च ब्रिज। अब ये जो वॉर शुरू हुई तो आज से कुछ महीने पहले इस ब्रिज पे यूक्रेन ने अटैक करवा के इसको तोड़ दिया, ठीक है। रशिया ने किसी तरह से उस ब्रिज को मैनेज मतलब मेंटेन किया, ठीक किया, रिपेयर किया, फिर उस पर दूसरी बार अटैक हो गया। तो रशिया ने क्या किया ना, रशिया ने बोला कि और भी बड़े सारे रीजंस दिए, और ये भी एक बड़ा रीजन था कि अब ना ये जो ब्लैक सी है, ब्लैक सी में से जो यूक्रेन और हमारा ग्रेन एक्सपोर्ट होता था दुनिया को, अब हम इसको होने ही नहीं देंगे। तो वो अपना ग्रेन तो बेच नहीं रहे, यूक्रेन के जो शिप्स जा रहे हैं, ठीक है, जिसमें खाने पीने की चीज़ें, उसको बॉम्ब कर रहे हैं। तो आप अब इस न्यूज़ टाइटल को समझ पाओगे कि रशिया ने पुल आउट कर लिया, रशिया ने ब्लैक सी ग्रेन डील से अपने आप को बाहर निकाल दिया। यूक्रेन को भी वो कह रहे हैं कि तुम भेजोगे तो हम उस बॉम्ब कर देंगे। यूक्रेन कुछ ग्रेन्स भेज रहा था चाइना की तरफ, सोचो अभी चाइना तो रशिया की इतनी फ्रेंडली कंट्री है, रशिया ने उसको भी बॉम्ब कर दिया शिप को। तो रशिया ने पुल आउट कर लिया ब्लैक सी ग्रेन डील से। इसके पीछे रशिया ने बहुत सारे रीजन दिए, उसमें से एक बड़ा रीजन है कि जो क्राइमियन ब्रिज है उसको दूसरी बार टारगेट किया गया, ठीक है। ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। साल 2023 2024 में बहुत ज़्यादा फूड Inflation दुनिया में बढ़ने वाला है। इंडियन गवर्नमेंट एक और चीज़ अब आप देखनी शुरू करोगे, ये अभी टमाटोज़ में किया गया, अनियंस में हम करते हैं, एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट को यूज़ करके, एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट को यूज़ करके सरकार क्या करती है, स्टॉकिंग बैन कर देती है। जब सरकार को लगता है कि टमाटर की दुनिया में, मतलब इंडिया में बहुत ज़्यादा डिमांड है और इस हिसाब से सप्लाई नहीं हो रही, तो अगर किसी चीज़ की डिमांड ज़्यादा है और उसकी सप्लाई धीरे धीरे कम हो रही है तो अपने आप ही उसके प्राइसेस शूट करने लग जाते हैं, बढ़ने लग जाते हैं। तो ऐसे में क्या ज़रूरी है, ऐसे में ज़रूरी है कि उसकी सप्लाई को ठीक करो। तो सप्लाई क्या होता है, बहुत सारे लोग जैसे टमाटर के केस में, टमाटो के केस में क्या हुआ कि लोगों ने जानबूझ के पहले अपना स्टॉक नहीं निकाला कि जब दाम बढ़ेंगे तब स्टॉक निकालेंगे और ज़्यादा कमाएंगे। ऐसे में तो सब स्टॉक करने लग जाएंगे तो सप्लाई और गिर जाएगी, प्राइसेस और बढ़ जाएंगे। तो ऐसे में सरकार एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट को यूज़ करती है और स्टॉकिंग रुकवा देती है। कई बार दालों की स्टॉकिंग, प्याज की स्टॉकिंग, फिर दवाइयों की स्टॉकिंग, कोविड के टाइम पे मास्क, ये सब चीज़ों की स्टॉकिंग सरकार एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट के थ्रू रुकवा सकती है। इसलिए मैंने आपको इस एक्ट के बारे में बता दिया, ठीक है। एक लास्ट चीज़ हम डिस्कस कर लेते हैं, इंडिया में जो राइस है उसकी बहुत टाइप्स होती हैं, brown, basmati, jasmine, mogra, bamboo rice, wild rice, black rice. ये मणिपुर का जो ब्लैक राइस उसके पास जीआई टैग भी होता है। Red rice, red cargo rice, Indrayani rice, white rice, sushi rice, purple Thai rice, bamboo rice, sticky rice, arborio rice, Valencia rice, Sona Masuri, Samba rice और रोसमाती राइस। तो 20 से ज़्यादा टाइप्स हैं। हाँ, कुछ ज़्यादा जैसे बासमती बहुत फेमस है, जैस्मिन बहुत फेमस है, वाइट राइस बहुत फेमस है, कुछ ज़्यादा लगाई जाती हैं, पर टाइप्स इंडिया में आपको राइस की बहुत सारी मिलेंगी, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, I hope इसके थ्रू आप ये बात समझ पाए कि क्यों इंडिया में जो राइस की प्रोडक्शन हो रही है और इंडिया उस राइस को जो बाहर एक्सपोर्ट नहीं कर पाएगा आने वाले कुछ मंथ्स तक, इसका इम्पैक्ट दुनिया पे क्यों इतना बड़ा होने वाला है, ठीक है। क्यों कंट्रीज को चिंता होनी शुरू हो गई कि इसकी वजह से Inflation, इसकी वजह से फूड प्राइसेस ऑल टाइम हाई पे जाएंगे, ऐसा पिछले सालों में कभी देखा भी नहीं होगा, ठीक है। तो ये एक बहुत कंसर्निंग चीज़ है, इस पर दुनिया को सोचना पड़ेगा, इसका सोल्यूशन निकालना पड़ेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, उसको शेयर कर सकते हो। हम मिलेंगे अपनी ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a very successful day. Thank you students, thank you.